तो दोस्तों फिर से नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Usha Ki Kiran में। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, हम अक्सर करके आपको बहुत सारी जानकारियाँ देते हैं जिसके अंदर व्हीकल हों, घर की चीज़ें हों या फिर डेकोरेशन की चीज़ें हों। तो आज फिर से राज भैया हमारे पास में आ चुके हैं और वालपेपर लगाने वाले हैं आज ये। तो हमने ये वाला वालपेपर पसंद किया है। राज भैया सबसे पहले तो आपको गुड मॉर्निंग। आठ बज रहे हैं सुबह के और ये आ गए हैं सुबह सुबह। काम के प्रति काफ़ी अच्छा समर्पण है इनका, तो आठ बजे ये आ गए हैं। और ये वाला वालपेपर हमने जो है मोर पंख वाला लिया है ना, तो ये मोर पंख वाला वालपेपर हमने लिया है दोस्तों। हमारी ये जो मंदिर की पीछे वाली दीवार है इस पर हम लगाएंगे, जिससे कि मंदिर का पीछे का जो बैकग्राउंड है ना वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। ये हमारा मंदिर है जैसा कि हमने आपको बताया था। इसके अंदर भी लाइट वगैरह हमने हटा दी है, डिस्कनेक्शन किया हुआ है वहाँ से। इस दीवार पे पूरा वालपेपर लग जाएगा, फिर हम आपको बताएंगे कि कैसा लगने वाला है। तो राज भैया ये बताओ कि ये जो वालपेपर है अपना क्या कीमत का है?
ये छब्बीस सौ रुपये का रोल है विद फिटिंग।
छब्बीस सौ रुपये का रोल है ना, विद मटेरियल, लगाना वगाना सब कुछ कंप्लीट।
हाँ
और इंदौर में जो है इनका डिज़ाइन आर्ट के नाम से इनका वो है ऑफिस।
हाँ, डिजाइन है।
तो स्टार्ट करते हैं हम इस प्रोसेस को। तो सबसे पहले ये रोल आते हैं इस तरह के कुछ, ये तीन रोल लाए हैं, ये दो रोल हमारे यहाँ पे लगेंगे इस साइड में। ये जो जगह है हमारे यहाँ पे बाथरूम के पास वाली, इस वॉल पर कवर करेंगे यहाँ पे। तो घर को डेकोरेशन बनाने की हम पूरी कोशिशें करते रहते हैं, जिसके बारे में हम आपको जानकारियाँ दे रहे हैं। इन दीवारों के ऊपर भी कुछ लगाएंगे यहाँ पे आने वाले समय में। हमने ये लगाया था 3D वाला वालपेपर, ये भी राज भैया ने ही लगाया था। और अभी आप देखें हमारे ये घर का माहौल, डेकोरेशन का काम चल ही रहा है, तो ये भी इसकी एक कड़ी है। तो वीडियो के साथ बने रहें, चैनल के साथ बने रहें। इन्होंने ये कटिंग कर ली है अलग अलग पीस, उसके अनुसार ये जो है पेस्टिंग करेंगे। तो पेस्टिंग करने के लिए इनके पास में कुछ गम वगैरह रहता है, इस बेडशीट के ऊपर लगाया जाएगा, उस गम को बिछा करके, और फिर बिछाने के बाद में वहाँ पर लगना शुरू हो जाएगा वालपेपर। तो अभी नापिंग चल रही है। आइटम मिला रहे हो भैया?
ये पाउडर रहता है, C M C powder.
CMC powder पानी में मिला रहे हो हैं?
हाँ
तो सीएमसी पाउडर मिला करके बनाया जा रहा है पेस्ट, जिससे कि ये चिपकते हैं वालपेपर। ये वाटरप्रूफ रहता है, मतलब सूखने के बाद में छूटता तो नहीं है ना, एक बार सेट हो जाता है तो।
नहीं, इसमें फेविकॉल भी डलता है।
अच्छा, फेविकॉल भी मिलाएंगे। तो इस तरह का कुछ मिश्रण होता है भैया, पानी के अंदर मिला लेते हैं सीएमसी पाउडर को। और ये इनका स्पंज वगैरह है, शायद इससे मिला लगाएंगे। और ये वो है फेविकॉल है, ठीक है।
हाँ।
तो मिश्रण बन के तैयार हो रहा है। दोस्तों अगर आपको कभी वालपेपर लगाना है अपने घर के अंदर और आप भी चाहते हैं कि राज भैया आपके गांव में आए, आपके शहर में आए, तो भैया आपका फ़ोन नंबर बता दो।
Double nine two double six seven five one two one.
इस नंबर पर कॉल करें और इनको बुलाएं अपने घर। एक से एक कैटलॉग है इनके पास में, एक से एक डिज़ाइन है, घर पे आके लगा देंगे। लेकिन इंदौर से हैं हम लोग, तो इंदौर के मेरे ख्याल से कितने किलोमीटर में जाके बना लोगे?
पचास किलोमीटर।
पचास किलोमीटर की रेंज में अपनी सेवाएं ये दे देंगे। और अगर आप इनको बुला लें नैनीताल में तो वहाँ तो आ नहीं पाएंगे भाई, ये हैं <laughs> वहाँ नहीं जा पाओगे ना। और नैनीताल बुलाना है तो भैया वहाँ का आने जाने का हवाई जहाज़ का खर्चा वर्चा सब तुम्हें उठाना पड़ेगा।
तो अभी देखो मिश्रण बन के तैयार हो रहा है। और दोस्तों हमने अपना काम करवाया था अभी मकान का, आप देखें किस तरह का लग रहा है ये। अभी तो डेकोरेशन का काम चल ही रहा है, फ़िलहाल कंप्लीट हो ही जाएगा। आज शाम को हम ये जो है घास भी लगाने वाले हैं, इसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। ये देखो ये घास लगेगी छत के ऊपर टेरेस एरिया में, तो उसको भी आप ध्यान से देखें। तो ये मिल गया इसके अंदर फेविकॉल, बोतल बड़ी शानदार है तुम्हारी। तो भैया चादर बिछा ली गई है और इसके ऊपर लग रहा है आप गम वाला पेस्ट। दोस्तों जब भी आप इस तरह का वॉलपेपर लगाएं तो आपके घर में कोई भी पुराना चादर वगैरह पड़ा हो तो आप उसको दें, क्योंकि ये गम लगने के बाद में आपका चादर हो जाएगा पूरा ख़राब, ये यूज़ में नहीं आने वाला है। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें, क्योंकि ये लोग आएंगे आपसे चादर मांगेंगे और आप दे देंगे कोई नया चादर तो उसका भी आपका नुकसान हो जाएगा। इसलिए हमने पहले ही एक पुराना चादर यहाँ पे निकाल के रखा हुआ था। ये इन्होंने इस तरह से यहाँ पे ये पेस्ट लगा लिया है। पेस्ट लगाने के बाद में हमारी कोशिश ये है कि हम एक रोल के अंदर इस एरिया को कवर करने वाले हैं। तो ये जो मंदिर का बैक है, उस बैक के पीछे की साइड में हम थोड़ा बहुत हिस्सा छोड़ भी देंगे तो चल जाएगा, लेकिन जो दोनों साइड की बाउंड्री है उसको हम कवर कर लेंगे एक रोल के अंदर। तो मान के चलें कि छब्बीस सौ रुपये के आसपास में हमारा ये काम यहाँ का कंप्लीट हो जाएगा। तो अब इन्होंने पेस्टिंग लगाना शुरू कर दिया है। ब्रश के माध्यम से पेंट जो है क्या नाम है, गम लगाया जाता है दोस्तों, उसके बाद में इसको चिपकाया जाता है। आप देख सकते हैं इन्होंने लगाया थोड़ा सा गम, और गम लगाने के बाद में पेस्टिंग हो गई है शुरू। तो ये मोर पंख अच्छी लगेंगे ना भैया लगने के बाद में? हाँ, क्योंकि मंदिर है तो मंदिर के हिसाब से हमने सोचा मोर पंख ही लगानी चाहिए यहाँ पे। तो ये देखो हो रही है पेस्टिंग, पास से दिखाते हैं थोड़ा तुम्हें। ये देखो, ये बात, ये बात, ये बात, ये बात। हर कोई चाहता है कि कुछ छोटा मोटा डेकोरेशन का काम चलता रहे और वो प्रयास करता रहता है व्यक्ति। हम भी प्रयास कर रहे हैं कुछ ना कुछ कि अच्छा बन जाए। ये पूरा का पूरा पीवीसी कोटेड होता है दोस्तों, हालांकि ये पेपर ही होता है, कोई भी सोचे कि मैं भी लगा लूँगा, लेकिन मेन चीज़ जो होती है ना स्किल की, वो ये होती है कि इसके अंदर जो फिगर होते हैं ना, इनको मिलाना पड़ता है। तो आप देखेंगे ये मोर पंख के जो फिगर हैं, हमने जैसे दो तीन पीस यहाँ पे लगाए हैं अभी, तो ये जो फिगर है ना, इनका मिलना बहुत ज़रूरी होता है और कटिंग जो है ना बड़ी फिनिशिंग के साथ में करनी होती है। तो मेन चीज़ तो यही है, नहीं तो वॉलपेपर तो कोई भी लगा ले गम और उससे सीएमसी, कौन सा सीएमसी पाउडर बताया ना, सीएमसी पाउडर वगैरह ला करके।
हाँ
और ये मेरे ख्याल से डिज़ाइन भी आप लोगों को अच्छी लग रही होगी, आप कमेंट करके बताएं मुझे कैसी लग रही है डिज़ाइन। दूर से दिखाता हूँ मैं आपको नीचे तक की। और ये हमने यहाँ पर ये जो है हमारा किचन के अंदर स्टैंड बनाया था, किचन स्टैंड ये, इसके ऊपर हमने यहाँ पे लोअर्स वगैरह लगाए हैं। तो ये लोअर्स भी देखें आप, लोअर्स के साथ में जब ये वॉलपेपर का लुक आएगा ना तो मेरे ख्याल से मस्ती लगेगा।
और फर्नीचर के बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे आने वाले समय में, क्योंकि हमने फर्नीचर का काम भी काफ़ी सारा करवाया अभी हाल ही में। ये देखें आप, लोअर्स हमने यहाँ पे भी लगाए हैं। और <clears throat> ये आप देखें ऊपर पैनलिंग की गई है पूरी की पूरी, यहाँ पे ये फर्नीचर के साथ ही। इस साइड में भी वॉल के ऊपर पैनलिंग की गई है। इनका भी छोटा छोटा शॉर्ट शॉर्ट वीडियो दूंगा मैं। इनको बनाया हमारे राजस्थानी भाइयों ने मिल कर के। ये टीवी का स्टैंड है इस साइड में, आप देखें छोटी हमारी क्लिप्स के अंदर आपने देखा ही होगा। इसके अंदर हमने यहाँ पे जो है लाइट लगा दी है, ये वाली लाइट लगा दी है। नीचे हमारा म्यूजिक सिस्टम हो गया, ये हमारा पैंसठ इंच का टेलीविज़न हो गया, और ये जो है यहाँ पे हमने इस तरह का कुछ टीवी का फर्नीचर यहाँ पे बनवाया था। नीचे तीन रैक दी हैं, जिसके अंदर एक में आपका डीटीएच वगैरह के कनेक्शन हो जाएंगे, वहाँ पे मोबाइल चार्जिंग हो जाएगा। ये यहाँ पे हमने रोप लाइट लगाई पीछे की साइड में, प्रोफाइल लाइट। ये देखें आप यहाँ पे ये प्रोफाइल लाइट है, ये इससे लुक अच्छा लगता है नाइट के समय में। और ये आप हमारा छत का लेटेस्ट डिज़ाइन भी देखें, जो कि ऐसा डिज़ाइन अक्सर करके लोग जो है बनाते नहीं हैं, पर इसको भी हमने बनवाया था आज से आठ साल पहले। तो भाई आप कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें कैसा काम, कैसी हमारी मेहनत, कैसी राज भाई की मेहनत। और ये देखो आप पीवीसी मतलब पीओपी का काम मंदिर के ऊपर के पोर्शन में ये लगाई है, किचन के ऊपर ये लगाया है। अभी थोड़ा और काम बाकी है। तो ये 3D वाला डिज़ाइन है, आप देख के बताएं दोस्तों कैसा लग रहा है ये डिज़ाइन। ये भी सेम उसी पैरामीटर उसी रेट का है, और इसको लगाया जाएगा हमारा यहाँ पर। इसके लगने की प्रोसेस शुरू होती है, फिर हम आपको बताते हैं पूरा अपडेट। अभी तो इसकी कटिंग वगैरह की जा रही है यहाँ पे, देखो ऐसे कतरन में जो है कटिंग वगैरह कर लेते हैं। और कटिंग करने के बाद में साइज के अनुसार, मतलब कहाँ कितने एरिया में कौन सा पीस लगेगा, तो उस हिसाब से कटिंग कर लेते हैं और यहाँ पे इसको लगा देंगे। और इनके लगाने की अब शुरुआत हो चुकी है। अगर आपको ये डिज़ाइन और हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों, तो हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आपके लिए और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आए हैं। राज भैया, तुम अपना एक यूट्यूब चैनल बना लो, उस पर जब भी तुम वॉलपेपर लगाया करो उसकी जानकारी लोगों तक पहुंचाया करो। ये देखो भैया, ब्रिक्स वाली डिज़ाइन। वॉश बेसिन के एरिया में क्या है, हमने ये वाली टाइल लगवाई है यहाँ पे, थोड़ी सी ब्रिक्स टाइप की ही, तो हमने सोचा कि यहाँ पे इससे मैच करती हुई ही कोई हम जो है यहाँ पे वॉलपेपर लगा के इस एरिया को कवर कर दें। जो है यहाँ पे लग रही है हरियाली के साथ, ईंटों के ऊपर हरियाली की बेल आ रखी है। अच्छा लगेगा, अच्छा फील कराएगा जब आप ब्रश करेंगे, हाथ मुंह धोएंगे या कुछ भी करेंगे तो आपको अच्छा फील करवाएगा। तो देखो भाई एक पट्टी लग चुकी है, बड़ी शानदार लग रही है वहाँ तो भाई चीज़। अब दूसरा रोल भी लगने की तैयारी हो रही है। यह कंप्लीट हो गया है। अब आप देखें कि मंदिर के पीछे की जो पोर्शन है हमने जो कवर किया है कितना अच्छा लग रहा है, आप देखें। कमेंट करके आप हमें अवश्य बताइएगा दोस्तों, क्योंकि हमने ये किए जो है आपके लिए मेरे ख्याल से एक अच्छी जानकारी आपको दी है। एक रोल के अंदर हमारा काम हो गया, लगभग 50 स्क्वायर फीट के आसपास का एरिया कवर करता है आपका एक रोल। तो एक रोल में जो है ये हमारा एरिया यहाँ पे कवर हो गया है। और आप देखें यहाँ पर हमने ये वॉश बेसिन के एरिया के अंदर ये वाला ब्रिक्स वाला जो वॉलपेपर ये लगा लिया है। और अब राज भैया अपने हाथ धो रहे हैं। तो भैया हो गया कंप्लीट काम ना?
हाँ सर।
हो गया। तो भाई दोस्तों कमेंट करके आप बताएं कि ये कैसा लग रहा है इस एरिया के अंदर ये वाला वॉलपेपर। और देखो इतना सारा ये वेस्टेज निकला है, क्योंकि ब्रिक्स को मिलाना पड़ता है तो इसलिए इसके जो फिगर रहते हैं इसके लिए यहाँ पर जो है थोड़ा बहुत वेस्टेज निकल जाता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वॉलपेपर की डिज़ाइन और आपको काम करने का तरीका अच्छा लगा होगा। तो भाई आप कुछ कहना चाहते हो हमारे व्यूवर्स के लिए लास्ट में कि कहाँ पे आपसे कैसे क्या मिले, कुछ बोलना है तो बोलो।
मेरी शॉप नरेंद्र तिवारी मार्ग पे है, डिजाइन आर्ट नाम से।
हम्म
वहाँ वॉलपेपर की बहुत सारी क्वालिटी वैरायटी वगैरह सब मिल जाती है।
और टेक्सचर भी है ना,
और टेक्सचर भी है, आर्टिफिशियल ग्रास ब्लाइंड वगैरह सारी चीज़ें, होम डेकोर का सारा कार्य करते।
सारी चीज़ें लगा देते हो मतलब, है ना, Home Decoration का सारा काम कर देते हैं। तो दोस्तों आप इनको कॉल करें, वीडियो के अंदर इन्होंने अपना नंबर भी बताया है। तो इस वीडियो को करते हैं हम यहीं एंड। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगा। Thank you very much.